सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
मध्य प्रदेश में वेयर हाउस कॉरपोरेशन की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है। सागर जिले के सरकारी गोदामों में किसानों से खरीद कर रखे हुए अनाज की देखरेख में लापरवाही बरती जा रही है। इससे करोड़ों रुपए का अनाज खराब हो रहा है। रख रखाव व देखरेख में बरती जा रही लापरवाही की वजह से 3 साल बाद भी अनाज का उठान नहीं हुआ है, जिससे नमी के कारण दलहनी उपज खराब हो रही है। इससे सरकार को करोड़ों रुपए की क्षति का अनुमान भी लगाया जा रहा है। जानकारों के अनुसार चना व उड़द साल भर स्टॉक करने के बाद ही बेस्वाद होने लगते हैं, लेकिन सागर जिले के साईखेड़ा वेयर हाउस में 3 साल से अधिक समय से उड़द व चने का लाखों क्विंटल स्टॉक रखा हुआ है। वेयर हाउस जाकर जब इसमें रखे दलहनी स्टॉक का जायजा लिया गया तो कई बोरों का अनाज खराब होते दिखा। जानकारी के अनुसार वेयर हाउस में वर्ष 2018-19 में खरीदी गई 16,69,957.80 किलोग्राम उड़द में से वर्तमान में 14,04,492.38 किलो का स्टॉक है। इसी तरह वर्ष 2018-19 में खरीदे गए 2420.48 किलोग्राम चने का स्टॉक है। इसी तरह 2020-21 में 48,452.36 किलोग्राम चना खरीदा गया था, जो पूरा का पूरा ही स्टॉक में रखा हुआ है। इसी तरह 2020-21 में खरीदी गई मसूर भी रखी हुई है। किसानों को उनकी उपज का सही दाम मिल सके, इसलिए सरकार उनसे MSP पर चना व उड़द आदि की खरीदी करती है। इसकी खरीदी के बाद वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन के गोदामों में इन्हें स्टॉक कर रख दिया जाता है। यहाँ अनाज के रख रखाव के बेहतर व्यवस्था की जाती है। अनाज का समय समय पर निरीक्षण व देखभाल के लिए कीटनाशक दवा आदि का उपयोग किया जाता है। अनाज में घुन ना लगे व इसके खराब होने से पहले ही इसे अच्छी अवस्था में नीलामी का व्यापारियों को बेच दिया जाता है, लेकिन साईखेड़ा वेयर हाउस में ऐसा नहीं किया गया। Bureau report, Market Times TV.
फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।